Hello friends, welcome to Israfil study. तो आज हम लोग एक साथ जोड़, घटाव, गुणा और भाग करना सीखेंगे। तो यहाँ क्वेश्चन है दोस्तों, पाँच प्लस पाँच भागे पाँच माइनस पाँच गुने पाँच। तो दोस्तों यहाँ देखिए, यहाँ प्लस का चिन्ह है, भाग का चिन्ह है, माइनस का चिन्ह है और गुना का चिन्ह है, यानी चारों चिन्ह है। तो इसमें से हम पहले किसे हल करेंगे, तो इसके लिए दोस्तों आपको एक नियम पता होना चाहिए। जो नियम है दोस्तों bodmas नियम, यानी हम इसे bodmas के नियम अनुसार ही हल करेंगे। तो दोस्तों bodmas का जो नियम होता है वो देखिए किस प्रकार होता है। bodmas, तो बी का मतलब होता है दोस्तों ब्रैकेट, ओ का मतलब होता है दोस्तों ऑफ यानी का, और डी का मतलब होता है दोस्तों डिवीजन भाग, जिसे हम भाग कहते हैं, डिवीजन यानी भाग। एम का मतलब होता है दोस्तों मल्टीप्लाई यानी गुणा। ए का मतलब होता है दोस्तों एडिशन यानी जोड़। एस का मतलब होता है दोस्तों सब्ट्रैक्शन, सब्ट्रैक्शन यानी घटाव। तो दोस्तों bodmas नियम ये है कि जब भी हम क्वेश्चन को हल करेंगे bodmas के नियम अनुसार, तो पहले हम ब्रैकेट को हल करेंगे, यानी ब्रैकेट का काम करेंगे, फिर हम ऑफ का काम करेंगे, ऑफ मतलब गुणा होता है, फिर हम भाग का काम करेंगे, फिर गुणा का काम करेंगे, फिर जोड़ेंगे और लास्ट में घटाएंगे। तो हमें इस क्वेश्चन में ब्रैकेट और ऑफ नहीं दिया है, हमें भाग, गुणा, प्लस और माइनस चिन्ह दिया है। तो अभी हम इस चारों चिन्ह को देखेंगे। तो bodmas के नियम अनुसार दोस्तों पहले हम किसका काम करेंगे, चिन्ह में पहले भाग का काम करेंगे, फिर गुणा का, फिर जोड़ेंगे और लास्ट में घटाव का काम करेंगे। तो यहाँ देखिए पाँच भागे पाँच है, तो हम पहले भाग करेंगे इसको और इसको हम ऐसे उतार लेते हैं। हम लिखेंगे पाँच प्लस, तो पाँच में पाँच से भाग देंगे दोस्तों कितनी बार में कट जाएगा, एक बार में। तो हम यहाँ लिखेंगे एक और ये माइनस पाँच गुने पाँच। हम पहले भाग का काम करेंगे, इसीलिए हमने यहाँ पहले भाग का काम कर दिया। तो भाग का काम करने के बाद दोस्तों अब हम किसका काम करेंगे, गुणा का काम करेंगे। तो गुणा यहाँ है तो यहाँ तक हम इसे ऐसे उतार लेते हैं। हम लिखेंगे पाँच प्लस एक माइनस पाँच को पाँच से गुणा करेंगे पच्चीस, तो गुना का काम भी हो गया। अब दोस्तों किसका काम करेंगे, प्लस का, यानी जोड़ेंगे। तो यहाँ देखिए पाँच के अगाड़ी कोई चिन्ह नहीं लगा है तो प्लस का चिन्ह है, और यहाँ एक के अगाड़ी भी प्लस का चिन्ह है, और यहाँ माइनस पच्चीस है तो हम प्लस करेंगे तो, तो यहाँ प्लस पाँच और प्लस एक है तो प्लस करेंगे दोस्तों कितना होगा छः, और ये माइनस पच्चीस। अब हम किसका काम करेंगे, माइनस का काम करेंगे। यहाँ माइनस चिन्ह बाकी रह गया तो इसका काम करेंगे। तो दोस्तों यहाँ छः के अगाड़ी कोई चिन्ह नहीं तो प्लस का चिन्ह है, तो प्लस माइनस क्या होता है माइनस, और चिन्ह बड़ी संख्या का, तो पच्चीस बड़ा है इसीलिए दोस्तों इसका चिन्ह होगा यानी माइनस चिन्ह होगा। अब हम घटाएंगे तो पच्चीस में से छः माइनस करेंगे कितना होगा उन्नीस, तो उन्नीस हो जाएगा दोस्तों इसका आंसर। दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों पाँच माइनस तीन गुने दो भागे दो प्लस सात। तो यहाँ भी दोस्तों हम bodmas के नियम अनुसार इसे हल करेंगे। तो यहाँ हमें कोष्टक और ऑफ नहीं दिया है तो इसे छोड़ देंगे, हम इस चार चिन्हों का काम करेंगे। तो इसमें पहले हम किसका काम करेंगे, भाग का, फिर गुणा का, फिर जोड़ का और लास्ट में घटाएंगे। तो पहले हम भाग करेंगे तो दो को दो से भाग देंगे तो यहाँ तक हम इसे ऐसे उतार लेते हैं। हम लिखेंगे पाँच माइनस तीन गुने दो को दो से भाग देंगे एक बार में कट जाएगा और ये प्लस सात। अब भाग के बाद हम गुना का काम करेंगे तो हम लिखेंगे पाँच माइनस तीन को एक से गुना करेंगे तीन प्लस सात। अब हम किसका काम करेंगे, प्लस का काम करेंगे। तो यहाँ प्लस पाँच है और प्लस सात है तो इसे जोड़ लेते हैं, सात पाँच बारह और ये माइनस तीन। अब हम घटाव का काम करेंगे तो बारह में से तीन माइनस करेंगे कितना होगा नौ, नौ तीन बारह, तो नौ होगा दोस्तों इसका आंसर। ठीक है, तो इस प्रकार दोस्तों हम bodmas के नियम अनुसार इस टाइप के सवालों को हल करेंगे। यानी जब भी हम एक साथ जोड़ घटाव गुणा और भाग का सवाल को हल करेंगे तो पहले हम भाग का काम करेंगे, फिर गुणा का, फिर जोड़ का और लास्ट में घटाएंगे। तो उम्मीद करता हूं कि आपको समझ आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिए।